इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि facebook का अकाउंट परमानेंटली कैसे डिलीट कर सकते हैं। आप उसे डीएक्टिवेट करना चाहें तो डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं और परमानेंटली डिलीट करना चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर जानते हैं। स्क्रीन पर आप मेरा मोबाइल देख रहे हैं, facebook कुछ ना कुछ अपडेट करता रहता है, तो Facebook account delete करना भी उसने चेंज कर दिया है। यहाँ पे मैं अपना अकाउंट ओपन करूंगा और यहाँ पे देखिए मैंने अपने अकाउंट पे मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे आप अपने लोगों पे थ्री लाइन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको इसमें इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। हल्का सा आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको सेटिंग प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो ऊपर आपको सेटिंग का जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करेंगे। ये facebook की मेरी प्रोफाइल आईडी है, पूरा वीडियो देखिएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा। आपको इसमें इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, मेटा अकाउंट सेंटर में आपको personal details, password and security और यहाँ पे एड परफॉर्मेंस और नीचे आपको मिलता है see more in account centre. आपको इस पे क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रोफाइल बबलू राघव, ये मेरी है। और इसमें आप यहाँ पे नीचे देखेंगे अकाउंट सेटिंग में तो यहाँ पे आपको अकाउंट और पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिलता है, तो आपको पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो ऊपर आपकी email ID, mobile number, date of birth आपकी और यहाँ पे आपको मिल जाती है। लेकिन नीचे जो आपको मिलता है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, इस पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपको इसमें ऑप्शन मिलता है डीएक्टिवेट और डिक्लेरेशन, मतलब आप अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो नीचे वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी प्रोफाइल दिखाई जाएगी, जो facebook की प्रोफाइल है, इस पे आप क्लिक करेंगे। और जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो ऊपर आपको डीएक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन मिलता है और नीचे आपको डिलीट का अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। अगर आप कुछ महीनों के लिए facebook को छोड़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कोई भी आपको सर्च ना कर पाए, तो आप डीएक्टिवेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जब भी आप एक महीने बाद, दो महीने बाद, तीन महीने बाद अपने facebook को लॉगिन करेंगे तो आप एक्टिवेट हो जाएंगे। तो डीएक्टिवेट का मतलब तो ये है। अगर आप अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि facebook को से आप, आपका नामो निशान खत्म कर दिया जाए, तो आप डिलीट वाले अकाउंट पे क्लिक करेंगे, डिलीट अकाउंट। फिर आप यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपने अपने प्रोफाइल से जो भी पेज बना रखे होंगे वो पेज यहाँ पर आ जाएंगे और आपको बताया जाएगा कि आपकी प्रोफाइल आईडी के साथ साथ आपकी जो पेज है, आपके पेज भी डिलीट कर दिए जाएंगे। तो ये चीज आपको ध्यान देनी है कि आप अपने आईडी को डिलीट कर रहे हैं तो अपने आईडी से जो भी पेज बनाए हैं वो पेज भी डिलीट कर दिए जाएंगे। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके उसके बाद यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे ये पूछ रहा है रीजन कि आप अपने अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाह रहे हैं, तो आप इसमें कुछ भी बता दीजिए। यहाँ पर हमने इस पे क्लिक कर दिया सेकंड वाले पर और हम यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको प्राइवेसी ऑन facebook के बारे में बताया जाता है। इसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको बताया कि आप जो है प्राइवेट ये सब कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपसे फिर बता रहा है कि आप जो है अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि आप अपने डाटा को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपके आठ सौ तिरपन फोटो हैं, दो सौ चौरानवे आपने जो पोस्ट की हैं, ये सब आपको यहाँ पे जो भी आपने अपलोड किया है वो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो है ट्रांसफर भी कर सकते हैं और यहाँ पे ग्रुप एडमिन, ग्रुप का जो है आपका एडमिन है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे जो बाकी जो चीजें हैं वो यहाँ पर आपको इन्होंने दे रखी हैं। इसके बाद लास्ट यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर लास्ट चीज है, बस आपको अपना पासवर्ड डालना है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जैसे आप यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपको 30 दिन तक लॉगिन नहीं करना है। 30 दिन तक आपको लॉगिन नहीं करना है। अगर आपने 30 दिन तक अपने आईडी को लॉगिन किया तो आपका अकाउंट जो है वो फिर से एक्टिवेट कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके पासवर्ड डाल सकते हैं। पासवर्ड डालने के बाद आपका अकाउंट 30 दिन के लिए मान लीजिए डीएक्टिवेट कर दिया जाता है। ना तो कोई सर्च कर पाता है, ना ही कोई आपको देख पाता है, ना ही कोई आपको मैसेज कर पाता है। और 30 दिन बाद जो है आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट कर दिया जाएगा, आप उसमें फिर से लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज आपको ध्यान देनी है, 30 दिन तक आपको अपने facebook id को लॉगिन नहीं करना है। और आपने जैसे आईडी को पासवर्ड डाल के लॉगिन किया तो आपका अकाउंट फिर से आपको मिल जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान देनी है। यहाँ पे आप जैसे ही पासवर्ड डालेंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आप facebook से लॉग आउट हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने facebook के अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो इस ऐसे और कोई जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.